Hello friends, welcome to food stuff. आज की इंटरेस्टिंग रेसिपी है Chilli Chicken. Chilli Chicken बहुत ही interesting Indo Chinese combination recipe है। ये बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन, इसमें थोड़ा सा टेंगीनेस भी होता है, स्पाइस और स्वीट साइड पे भी होता है। इसे खाकर मज़ा आ जाता है। इसे बनाना बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बनता है। चलिए इसे देख लेते हैं कैसे इसे हमें बनाना है। वन के जी हमने विद bones chicken लिया है। One tablespoon ginger garlic paste डालेंगे। वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। वन टेबल स्पून हम नमक डालेंगे। फाइव टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे और एक अंडा डालेंगे। वन टीस्पून हमने काली मिर्च पाउडर डाला है। वन टेबल स्पून विनेगर डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। chicken को अच्छे से मिक्स करेंगे। तीस मिनट के लिए मैरिनेट करने के लिए रखेंगे। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप ज़्यादा मैरिनेट करने के लिए रखिए। तीस मिनट के बाद हम chicken को चेक कर लेंगे। ये अच्छे से मैरिनेट हो गया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप चैनल को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब कीजिए। ऑयल को हमने गरम करने के लिए रखा था, ऑयल गरम हो गया है। अब जो हमने chicken मैरिनेट किया था वो डाल देंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। chicken को फ्राई होने में दस से पंद्रह मिनट लगेगी। बीच बीच में हम चलाते जाएंगे, चेक करते जाएंगे। chicken अच्छे से फ्राई हो गया है, गोल्डन एंड क्रंची। इसे अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। नॉन स्टिक पैन लेंगे और one tablespoon cooking oil डालेंगे। वन टेबल स्पून हमने कटा हुआ अदरक और कटा हुआ लहसुन लिया है, वो डालेंगे और कुछ सेकंड तक फ्राई करेंगे। अदरक लहसुन फ्राई हो गया है। वन टेबल स्पून हम विनेगर डाल देंगे। Two tablespoon soya sauce डाल देंगे।
Two tablespoon red chilli sauce डालेंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। दो बड़ी शिमला मिर्च ली थी जिसे क्यूब्स में काट लिया है, वो डाल देंगे। दो बड़ी प्याज ली थी जिसे क्यूब्स में काट लिया है, वो डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज और शिमला मिर्च को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, क्रंची रखना है, तो इसे हम ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। सात से आठ हम हरी मिर्चें डाल देंगे जिसे हमने बीच में से कट लगा लिया है। वन टीस्पून हम नमक डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाफ़ टी स्पून हम इसमें चीनी डालेंगे क्योंकि इसमें स्वीटनेस भी चाहिए और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वन टीस्पून हम ब्लैक पेपर पाउडर डाल देंगे। हाफ़ टी स्पून हम रेड चिली पाउडर डाल देंगे। थ्री टेबल स्पून हम कॉर्नफ्लोर डाल देंगे, जिसे पानी में अच्छे से मिक्स कर लिया है और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो हमने chicken फ्राई करा था वो डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही जूसी और क्रंची बना है और हमारा Chilli Chicken बनकर तैयार है। Thanks for watching. Next video में मिलेंगे। बाय।